जय हिंद दोस्तों। Am I audible to everyone? Am I visible to everyone? Just acknowledge me. क्या मेरी आवाज आ रही है सभी को? जय हिंद। तो जहाँ पे हमने लास्ट टॉपिक को छोड़ा था ना, वहीं से हम शुरू करेंगे और आगे आज जो कि आज का हमारा टॉपिक है जैनिज्म और दूसरे सेक्ट्स जो कि रिलीजियस मूवमेंट के दौर में डेवलप हुए थे, उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली बात करते हैं हम उस लास्ट टॉपिक के ऊपर जिसको हमने छोड़ दिया था, वो है division in the Buddhism. Buddhism के सारे एस्पेक्ट्स को हमने डिस्कस कर लिया था, लेकिन हमने उसके डिवीजन की बात नहीं करी थी। तो चलो आओ बात करते हैं उसके डिवीजन की। ठीक है, सबसे पहली चीज, बुद्धिज्म में डिवीजन हुआ था। दुनिया के सारे रिलीजन्स ऐसे ही रहे कि रिलीजन एक रिफॉर्म के लिए शुरू होते हैं और फिर आगे चल के उस रिलीजन को फॉलो करने वाले लोग किसी पॉइंट पे डिफरेंस, डिफरेंट ओपिनियंस बना लेते हैं और फिर उसमें तरह-तरह के डिवीजन्स होने लगते हैं। इस किसी रिलीजन के अंदर होने वाले इस तरह के डिवीजन्स को सेक्ट कहा जाता है। सेक्ट जिसको हिंदी में पंथ भी कहते हैं। तो याद रखना, धर्म और पंथ इन दोनों में अंतर होता है। धर्म से निकलते हैं बहुत सारे पंथ, रिलीजन से निकलते हैं बहुत सारे सेक्ट। तो बुद्धिज्म जो रिलीजन है उससे कौन-कौन से सेक्ट्स निकले, कैसे निकले, क्या हुआ, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो डिवीजन लाइट में जब आया था, क्या होता है कि डिवीजन एकदम से नहीं होता कि आज मिले बैठे और डिवीजन कर दिया। डिवी-, डिवाइसिव एक्टिविटीज बहुत पहले से शुरू हो जाती, फिर वो बहुत ज्यादा जब दिखाई देने लगती है सोसाइटी में, तो फिर किसी एक दिन उसको फॉर्मलाइज कर दिया जाता है। तो वैसे ही बुद्धिज्म के अंदर जब बुद्धिज्म की शुरुआत हुई थी तो एक बहुत बड़ा रिलीजन बना। हमने बात करी थी, बहुत सारे रीजंस रहे बुद्धिज्म की पॉपुलैरिटी के, उन सबके चलते और ख़ास तौर पे जो रॉयल पैटर्नेज हासिल हुआ था, उन सारे रॉयल पैटर्नेज की वजह से बुद्धिज्म बहुत ग्रोथ करता भारत में as a religion, as a philosophy, as a way of life, as a way of life. लेकिन क्या होता है कि over the period of time, क्योंकि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं उसको, तो अपने अपने तरीकों से फॉलो करते हैं उसको, और इसीलिए उसमें थोड़े-थोड़े बदलाव आने लग गए थे। अब देखिए होता यह है कि ये जो डिवीजन है, ये डिवीजन फॉर्मलाइज होता है। देखो बुद्धिज्म की जो भी हमने बात करी, ये सारी बात चल रही थी जो पिछले लेक्चर में हमने बात करी थी लॉर्ड बुद्ध की लाइफ में। तो लॉर्ड ना लॉर्ड बुद्ध की लाइफ में कोई डिवीजन हुआ, ना ही फॉलोइंग सेंचुरीज में कोई डिवीजन हुआ। ये डिवीजन होता है समवेयर अराउंड 78 एडी। 78 एडी वो वक्त होता है जब फॉर्मलाइज होता है बुद्धिज्म के अंदर डिवीजन। अभी डिवीजन क्या बनाता है बुद्धिज्म में से कौन से दो सेक्ट निकाल के लाता है? तो सबसे पहला जो सेक्ट निकाल के लाता है वो है हीनयान।
और दूसरा महायान। ठीक है, तो अब यहाँ पे बात आती है कि हीनयान और महायान ये दो सेक्ट्स में बुद्धिज्म प्राइमरीली सबसे पहले डिवाइड होता है। ये क्या होते हैं सेक्ट, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज हीनयान, वर्ड्स को ब्रेक करते हैं और वर्ड्स को ब्रेक करके इनको समझने की कोशिश करते हैं। हीन जो कि संस्कृत लैंग्वेज में जिसका मतलब होता है इंफीरियर, और यान यानी कि व्हीकल, यानी कि medium of carrying something forward, किसी चीज को आगे ले जाने का मीडियम, उसको हम व्हीकल या संस्कृत में यान कहते हैं। तो हीन हो गया इंफीरियर और यान हो गया व्हीकल, यानी कि एक ऐसा मीडियम जो इंफीरियर है। और महायान उसका बिल्कुल ऑपोजिट, महा यानी कि ग्रेट और यान यानी कि मीडियम या व्हीकल। तो यहाँ पे ग्रेट मीडियम और इंफीरियर मीडियम, ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया बुद्धिज्म। अब ये ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि फॉलोइंग ईयर्स आफ्टर, जब बुद्धिज्म का राइज हुआ, उसके कई सेंचुरीज में बहुत सारे फॉरेन पावर्स भी भारत के अंदर आती है और उनमें से कुछ बुद्धिज्म को एक्सेप्ट करती है, उसको एम्ब्रेस करती है। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि वो बुद्धिज्म को अपने तरीके से फॉलो करते, वो लॉर्ड बुद्ध को एक गॉड या एक डीटी यानी कि देवता की तरह मानकर उनको पूजना शुरू कर देते हैं, यानी कि बुद्धिज्म के बेसिक प्रिंसिपल्स को वो वायलेट करना शुरू कर देते हैं, मंदिर बनाना शुरू कर देते हैं, बुद्ध को पूजना शुरू कर देते हैं। ये चीजें जो ट्रेडिशनल बुद्धिस्ट सोसाइटी होती थी उसके अंदर एक्सेप्टेबल नहीं होती है, उसको लेते नहीं है अच्छे से। और इसीलिए यहाँ पर इस बात को लेकर घमासान झगड़ा हो जाता है बुद्धिस्ट कम्युनिटी के अंदर कि भाई क्या तरीका सही है, क्या बुद्ध की मूर्तियाँ बना के उनको पूजना सही है या पुराने तौर तरीकों से बुद्धिज्म को फॉलो करना सही है जिसमें सिर्फ एट फोल्ड पाथ को फॉलो किया जाएगा। तो इसी को कंक्लूड करने के लिए एक बहुत बड़ी मीटिंग होती है जो कि हमने बात करी थी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल की। ये फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल होती है 78 एडी में, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल। और इस फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को किसने करवाया था, कमेंट में लिख के बताइए, क्या आपको याद है फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल किसके रूल के दौरान हुई थी?
फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल किसके रूल के दौरान हुई थी? क्या कोई बता सकता है? Yes, very good Anjali, Kanishka. Kanishka is the correct answer. Kanishka ने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी। ये फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल के जो हेड थे, जिन्होंने इस काउंसिल को, जिसको हम कहते हैं ना कि चेयरपर्सन की, इसको हेड किया था, तो वो उनका नाम था Vasumitra. Vasumitra, he was the head of this council. और इसी काउंसिल में डिसीजन निकला था कि बुद्ध की मूर्तियाँ बनती रहेंगी और बुद्ध की पूजा होती रहेगी। इस तरह से वो ये समझते थे कि बुद्धिज्म को ज्यादा दूर तक फैलाया जा सकता है, ज्यादा लोगों तक उसकी अप्रोच की जा सकती है, क्योंकि मंदिरों का बनना या मूर्तियों का बनना और उनकी पूजा होना ये दुनिया भर में चीजों लोगों को अट्रैक्ट करता था। लेकिन एक ऐसा रिलीजन जो गॉड के एग्जिस्टेंस को ही डिनाई करता है, दुनिया के दूसरे देशों में लोगों को अपील नहीं करता था। इसीलिए महायान सेक्ट उभर कर आता है। Mahayana sect worships Buddha basically. Primary point इसका यह है कि इसमें बुद्ध की वर्शिप होगी और Hinayana old, old traditional way. तो ओल्ड ट्रेडिशनल वे से जो बुद्धिज्म को फॉलो करते रहे वो हीनयान कहलाए, और जिन्होंने बुद्ध को वर्शिप करके एक नए तरीके से बुद्धिज्म को फॉलो करना और उसको प्रीच करना शुरू किया वो महायान कहलाए। तो ये तो दो प्राइमरी डिफरेंस हुए थे जो कि हुए थे लगभग 78 एडी के आसपास। लेकिन बुद्धिज्म सिर्फ दो सेक्ट्स में ही नहीं बटा, एक और सेक्ट बुद्धिज्म का आगे चलकर यानी कि नाइन टेंथ सेंचुरी एडी में आके हमको दिखाई देता है, और वो नाइन्थ टेंथ सेंचुरी एडी में हमको जो दिखाई देता है उसको कहते हैं वज्रयान। तो ये जो वज्रयान बुद्धिज्म था ये इन दोनों से बहुत अलग था। Now because this Vajrayana Buddhism was based on occultism, occultism मतलब कि टोना टोटका, तांत्रिक क्रियाएँ। तो this Vajrayana was based on occultism, magical things. अब ये वज्रयान का कॉन्सेप्ट कैसे आया था? क्या हुआ कि कुछ बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे भारत में जो ये क्लेम करते थे कि लॉर्ड बुद्ध ने उनके कुछ खास डिसाइपल्स को कुछ तांत्रिक क्रियाएँ बताई है, कुछ मैजिकल, जिसको हम कह सकते हैं एक्टिविटीज बताई है, एक्ट्स बताए हैं। उन मैजिकल एक्ट्स को, उन ओकल्टिज्म को करके इंस्टेंट निर्वाण मिल सकता है। वैसे निर्वाण मिलना बहुत मुश्किल था। मैंने आपको निर्वाण के बारे में बताया भी था कि एक स्टेट ऑफ ब्लिस और रेस्ट होती है जिसके लिए मेडिटेशन के बहुत हायर लेवल्स पे पहुँचना होता है।
और उसमें मेहनत लगती, वक्त लगता है। बुद्ध के अलावा कभी कोई बुद्धिज्म में वो दहलीज हासिल नहीं कर सका। लेकिन वज्रयान के कुछ मॉन्क्स ये क्लेम करते थे कि उनको निर्वाण मिल गया है, क्योंकि लॉर्ड बुद्ध जब जीवित थे तब उन्होंने उनके कुछ खास डिसाइपल्स को ये सिखा दिया था। उनके कुछ खास डिसाइपल्स ने अपने कुछ खास डिसाइपल्स को सिखाया और इस तरह खास खास डिसाइपल्स तक ये आर्ट, ये साइंस, ये नॉलेज आता रहा। और फिर नाइन टेंथ सेंचुरी में एडी में आके कुछ क्लेम करते हैं कि भाई हम, तुम हमारे खास डिसाइपल्स हो, हम तुम्हें ये सिखाएँगे। और ये वज्रयान बहुत पॉपुलर हो गया। लेकिन वज्रयान पूरे इंडिया के अंदर पॉपुलर नहीं हुआ था। ये बात हमें याद रखनी होगी कि Vajrayana was popular in present day Bihar and Bengal region. Bihar और बंगाल का, यानी कि पूर्वी भारत, ईस्टर्न इंडिया का जो इलाका है, उस इलाके में वज्रयान बुद्धिज्म बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ था। रेस्ट ऑफ द इंडिया में नहीं हुआ था। रेस्ट ऑफ द इंडिया में हीनयान बुद्धिज्म को फॉलो किया जाता था, लेकिन हीनयान तो उनको दिया हुआ नाम था ना, उन्होंने खुद को थोड़ी हीन माना था, वो तो खुद को सही मानते थे। तो हीनयान का ओरिजिनल नाम क्या था? तो वो जो हीनयान सेक्ट है उसका ओरिजिनल नाम थेरावदा, ये भी नाम आप याद रख लेना, इसको थेरावदा बुद्धिज्म भी कहा जाता है। महायान सेक्ट बुद्ध को वर्शिप करता है, वज्रयान सेक्ट ओकल्टिज्म को फॉलो करता है, इंस्टेंट निर्वाण की बात करता है। जैसे कि आजकल ट्रेडिशन है ना, आजकल सबको सारी चीजें चुटकियों में चाहिए। मेहनत, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक जनरली बात कर रहा हूं, किसी को भी मेहनत नहीं करना है और सबको रिजल्ट चुटकियों में चाहिए। तो ये वैसे भी ये चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती है किसी को भी, कि जब कोई किसी को कहता है कि तुम बस ये काम कर लो, उसके बाद तुमको लाइफ में कुछ करना नहीं पड़ेगा, ये चीज़ बड़ी अपील करती कि यार कौन सा काम है, ऐसा कौन सा काम है जो एक बार कर लेंगे फिर लाइफ में कुछ नहीं करना पड़ेगा, बैठ के खाएँगे सिर्फ, बहुत पैसे होंगे। इस तरह की चीज़ें लोगों को बहुत अट्रैक्ट करती। वज्रयान भी कुछ इसी तरह का प्रॉमिस कर रहा था कि एक बार ये तांत्रिक क्रियाएँ कर लो, उसके बाद निर्वाण मिल जाएगा। कहाँ इतनी मेहनत करोगे, सालों जंगलों में भटकोगे, भिक्षा लोगे, मेडिटेशन करोगे, तकलीफ दोगे अपने आप को, उसके बाद भी निर्वाण मिले ना मिले, इससे अच्छा ओकल्टिज्म करके निर्वाण ले लो। तो ये ईस्टर्न इंडिया में काफी पॉपुलर हुआ। ये कहाँ पॉपुलर हुआ? महायान सेक्ट अफगानिस्तान, कश्मीर, तिब्बत के इलाके, भूटान के इलाके। हालाँकि जैसे आज भूटान की अगर मैं बात करूँ तो आज भूटान में जो बुद्धिज्म फॉलो होता है वो वज्रयान बन गया है। तो वज्रयान का इंपैक्ट अब भूटान तक पहुँच गया। लेकिन उस जमाने में जो आज के तिब्बत और उसके आसपास के इलाके हैं ना, वहाँ पर ज्यादातर महायान फैला था, क्योंकि कनिष्क ने अपने मिशनरीज को भेज के इसको फैलाया था। महायान बुद्धिज्म को ना सिर्फ एक्सेप्ट किया गया था बुद्ध की वर्शिप को, बल्कि ये भी तय किया गया था कि इसके माध्यम से बुद्धिज्म को फैलाएँगे भी। तो तिब्बत में, कश्मीर में, northern part and north western part of India के अंदर महायान प्रैक्टिस होता था, और रेस्ट ऑफ द इंडिया के अंदर ये थेरावादा या old branch of Buddhism follow practice होती थी। तो ये तो रही बात बुद्धिज्म के <clears throat> देखो, जापान की जो बात कर रहे हो ना आप, जापान वगैरह में, कोरिया वगैरह में बुद्धिज्म लेट फैला। मैं ये बता रहा हूँ आपको कि जब कनिष्क ने बुद्धिज्म फैलाया था तो वो जापान तक नहीं चले गए थे, या वो ईस्ट चाइना तक नहीं चले गए थे, या वो कोरिया, कोरियन पेनिनसुला तक नहीं चले गए थे, उन्होंने उसको सिर्फ तिब्बत तक फैलाया। फिर gradually over the period, over the period of time, centuries तक वो धीरे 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 फैलते फैलते पहुँचा फिर जापान या कोरिया वगैरह वगैरह। आम्रपाली के बारे में पूछ रहे हैं आप, आम्रपाली के बारे में मैं आपको बताऊँगा जब महाजनपद पीरियड की बात होगी। वैसे ऐसा माना जाता है कि she was a very prestigious courtesan in the Magadh, sorry, in the empire of Magadh. Vaishali नाम की जो जगह थी, वृज्जी किंगडम, वहाँ की एक बहुत बड़ी कोर्टिसन थी, रॉयल कोर्टिसन थी, तो वो आगे बात करेंगे उनके बारे में। ठीक है, तो डिवीजन ऑफ बुद्धिज्म के बाद हम आज का अपना टॉपिक शुरू करते हैं, जैनिज्म। तो जैनिज्म क्या है और जैनिज्म की प्रिंसिपल्स क्या है, इससे जुड़े हुए जो दूसरे तीर्थंकर्स हैं वो सब क्या है, सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे जैनिज्म के बारे में। ऐसे ही मैं क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे, थोड़ा प्रोबिंग की आदत है मुझे, कि क्या कोई लिख के बता सकता है एक लाइन में सटीक जैनिज्म क्या है? What is Jainism? मैंने क्वेश्चन पूछा है जैनिज्म, कोई एक लाइन में लिख के बता सकता है क्या? कोई लिख रहा है पीस, कोई लिख रहा है नॉन वायलेंस। बिल्कुल, जब जैनिज्म की बात आती है तो आ, यही होता है, नॉन वायलेंस ही सबसे पहले आता है। एक बहुत मेजर कॉन्सेप्ट है जैनिज्म का, लेकिन हम जैनिज्म की बात उसकी हिस्ट्री से करना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, ये रिलीजन कब शुरू हुआ, ये रिलीजन या ये आइडियोलॉजी कितनी पुरानी है? तो जब जैनिज्म की हिस्ट्री पे हम जाते हैं तो देखिए क्या होता है कि हिस्ट्री में हम वहीं से कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं जहाँ से हमको ऑथेंटिक कंक्लूजन्स मिलते हैं। वैसे तो जैन्स की हिस्ट्री में उनके जो तीर्थंकर्स की स्टोरीज है, अगर उन स्टोरीज पे हम जाएँगे तो हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, इतनी इन्फॉर्मेशन मिलेगी शायद दो तीन चार पाँच चैप्टर्स भी कम पड़ जाएँ। लेकिन अगेन जो वेस्टर्न स्कॉलर्स ने इंडिया की हिस्ट्री कंक्लूड करी है वो उन्हीं लिटरेचर या आर्कियोलॉजी के बेसिस पे करी जो उन्हें ऑथेंटिक लगी है। अब इस बेसिस पे ऋग्वेद नाम का एक लिटरेचर हमको कुछ इंफॉर्मेशन देता है। What Rigveda tells us, Rigveda says.
that Rishabh Dev, जिन्हें आदिनाथ भी कहा जाता है, was the lord of Jambudweep. ये एक इंपॉर्टेंट हमको इंफॉर्मेशन मिलती है ऋग्वेद से, जिसमें कि ऋषभ देव या आदिनाथ को कहा गया है लॉर्ड ऑफ जम्बूद्वीप। अभी जो लॉर्ड ऑफ जम्बूद्वीप है, बाकी सब तो ठीक है, जम्बूद्वीप क्या है? जम्बूद्वीप के बारे में ये कहा जाता है कि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट का बहुत पुराना नाम है। जम्बू एक फल होता था एंशिएंट इंडिया के अंदर, उसका आकार और इंडियन सब कॉन्टिनेंट का आकार काफी कुछ एक जैसा होता था, इसीलिए जम्बू फल के नाम पे इसको जम्बू द्वीप भी कहा जाता था। अभी भी आपके घर में जब यज्ञ हवन होता है तो आप ध्यान दोगे, ऑब्जर्व करोगे तो आप देखोगे कि पंडित जी जब देवताओं का आह्वान करते हैं तो एंड में जम्बू द्वीप का नाम लेते हैं, कि जम, एंड में नहीं, शुरू में जम्बू द्वीप का नाम लेते हैं, फिर आपके स्टेट का नाम लेते हैं, फिर आपके नगर का नाम, फिर आपके मकान का नंबर, फिर आपके जो भी ओनर है मकान के फादर, ग्रैंडफादर, उनका नाम, और फिर देवताओं का आह्वान किया जाता है। तो जम्बू द्वीप में बुला रहे होते, जो कि भारत का एंशिएंट नेम है, बहुत प्राचीन नाम है। अब ये बताता है कि आदिनाथ जम्बू द्वीप के स्वामी थे। यही आदिनाथ आइडेंटिफाई किए गए हैं जैनों के पहले तीर्थंकर। अब इससे एक बात साबित होती है, और वो ये बात साबित होती है कि ये जो रिलीजन है जैनिज्म या ये आइडियोलॉजी जैनिज्म कम से कम उतनी पुरानी है जितना कि ऋग्वेद है। कम से कम उतनी पुरानी है जितना ऋग्वेद है। ऋग्वेद से भी पुरानी हो सकती है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के पीरियड की भी हो सकती है, ऋग्वेद के बाद की नहीं हो सकती क्योंकि ऋग्वेद में उसका जिक्र आ गया है। तो या तो ये उतने पुराने हैं जितना ऋग्वेद, या ऋग्वेद से भी पुरानी है। तो एज एन आइडियोलॉजी जैनिज्म बहुत पुरानी है, लेकिन क्या ये नाम जैनिज्म शुरू से एग्जिस्ट करता था? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। दरअसल एंशिएंट हमको जो लिटरेचर्स मिलते हैं संस्कृत के, उस एंशिएंट लिटरेचर्स में हमें एक आइडियोलॉजी का नाम मिलता है, वो है निर्ग्रंथ। निर्ग्रंथ। देखिए, वैदिक सिविलाइजेशन जो थी, हमने बात करी थी, वैदिक सिविलाइजेशन अपने ग्रंथों से चलती थी। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और भी आगे चल के बहुत सारे लिटरेचर्स क्रिएट होते थे। सिर्फ एक ऐसी आइडियोलॉजी थी जो कि उसकी कुछ आइडियोलॉजी तो थी लेकिन उसके पास कोई ग्रंथ नहीं था, इसीलिए उसको कहा निर्ग्रंथ। तो ये जो निर्ग्रंथ वाला मुद्दा है, ये अप्लाई होता है जैनिज्म के ऊपर। ये नाम जैनिज्म बहुत बाद में एग्जिस्टेंस में आया, जैन वर्ड बहुत बाद में एग्जिस्टेंस में आया। पहले इस तरह की आइडियोलॉजी, इस तरह की एक्सट्रीम पीनेंस करने वाले, नॉन वायलेंस को फॉलो करने वाले, न्यूडिटी ऑब्जर्व करने वाले मॉन्क्स को निर्ग्रंथ कहा जाता था। उस आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले निर्ग्रंथ कहलाते थे। और मैंने जो लिखा है वो जम्मू नहीं लिखा है, जम्बू लिखा है, बी है ये, J A M B B, Jambu Dweep, Jammu द्वीप नहीं है, ठीक है। तो ये जो आइडियोलॉजी थी ये है तो बहुत पुरानी, लेकिन एक रिलीजन के फॉर्म में नहीं थी, बहुत छोटी सी आइडियोलॉजी थी ये, बहुत कम इसके फॉलोवर्स थे, इसीलिए इसको रिलीजन नहीं कह सकते। एक सिंपल सी आइडियोलॉजी थी जिसको कुछ बंच ऑफ पीपल फॉलो करते रहे होंगे और उसे कहते थे निर्ग्रंथ। तो ये है तो बहुत पुराना, लेकिन ग्रेजुअली धीरे धीरे एक के बाद एक कई तीर्थंकर आते हैं, इसमें रिफॉर्म्स करते हैं, इनके इस आइडियोलॉजी के फॉलोअर्स का नंबर बढ़ता है। लेकिन अगेन बात वही है कि हिस्टोरिकल, हिस्टोरिकली ऑथेंटिक अकाउंट्स के हवाले से हमको लॉर्ड आदिनाथ के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिलती है और उसके बाद बच्चे आगे आने वाले 22 तीर्थंकरों की इंफॉर्मेशन हमको किसी बड़े ऑथेंटिक हिस्टोरिकल रिकॉर्ड से नहीं हासिल होती है। फिर हमको जो हिस्टोरिक इंफॉर्मेशन मिलती है इस रिलीजन या इस आइडियोलॉजी के बारे में, वो मिलती है सीधे लॉर्ड पार्श्वनाथ की। और ये लॉर्ड पार्श्वनाथ की बात कब की बात है? लगभग 750 बीसी अप्रोक्सीमेटली, जीसस क्राइस्ट के जन्म के लगभग साढ़े सात सौ साल पहले लॉर्ड पार्श्वनाथ लॉर्ड पार्श्वनाथ रहते थे। उन्होंने इस रिलीजन, इस आइडियोलॉजी के अंदर एक रिफॉर्म लेके आया था और इसको बहुत ज़्यादा पॉपुलर बनाया था, ठीक है। तो ये बात हो गई लॉर्ड पार्श्वनाथ की कि साढ़े सात सौ बीसी के आसपास ये रहते थे। इनकी इंफॉर्मेशन हमको बहुत सारे बुद्धिस्ट लिटरेचर से भी मिलती है और जैन लिटरेचर से भी मिलती है, जिससे हम ये कंफर्म हो जाते हैं कि इस तरह के कोई पर्सन एग्जिस्ट करते थे और उनके बारे में ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन भी हमको हासिल होती है। अब इनके बारे में कुछ और बेसिक चीज़ें जो हमको जाननी है वो ये है कि सबसे पहले he was born in a royal family. वैसे जैनों के सारे ही तीर्थंकर क्षत्रिय ही थे, सारे के सारे क्षत्रिय थे, किसी न किसी रॉयल बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे और सब कुछ छोड़ के एसेटिक लाइफ जीना शुरू कर देते हैं। तो वही ट्रेडिशन में ये भी आगे बढ़ते हैं। And he was the son of Ashvasena. इनके फादर का नाम था Ashvasena. Ashvasena was father and his mother was Vama Devi.
वाम का मतलब होता है संस्कृत में लेफ्ट, बायां। शायद उनको लेफ्ट हैंडेड रही होंगी इसलिए इस तरह के नाम देते थे पहले। तो वामा देवी इनकी मदर थी, अश्वसेन इनके फादर थे। And his father was a king, this man was a king, king of Kashi, यानी कि आज का बनारस, वाराणसी। तो या इस रॉयल फैमिली में इनका जन्म हुआ था। जब इनकी लाइफ आगे बढ़ी, राजकुमार की तरह इनका अपब्रिंगिंग होता है। At the age of thirty years, तीस साल की उम्र में ही left his household life, इन्होंने अपनी गृहस्थ जीवन को छोड़ दिया। And he set out for attaining supreme knowledge, परम ज्ञान की प्राप्ति के लिए ये जंगलों में निकल गए, एक एसेटिक की तरह निर्ग्रंथ आइडियोलॉजी के प्रिंसिपल्स पे चलते हुए ये कहाँ निकल गए? घने जंगलों में निकल गए। कहाँ पे निकले घने जंगलों में? प्रेजेंट डे झारखंड के इलाके में, जहाँ अभी भी बहुत घने जंगल हैं और हम जस्ट इमेजिन कर सकते हैं कि उस वक्त कितने ज्यादा घने जंगल रहे होंगे वहाँ पे। वहाँ पे जाते हैं Lord Parshvanath and he reaches Sammed Shikhar. ये बहुत बड़ा एक, अ, तीर्थ स्थान है जैन रिलीजन के फॉलोअर्स के लिए, जिसे वो शिखर जी भी बोलते हैं। तो ये सम्मेद शिखर कहाँ है? प्रेजेंट डे झारखंड के हजारीबाग में। प्रेजेंट डे झारखंड के हजारीबाग में ये सम्मेद शिखर है। It is the highest point of the Chota Nagpur plateau. जो छोटा नागपुर का पठार है, आप जियोग्राफी में आगे पढ़ोगे या पढ़ चुके होंगे, तो उसका सबसे ऊँचा हिस्सा है ये सम्मेद शिखर। ये वहाँ जाते हैं और वहाँ जाकर 80 days he meditated at a stretch for 80 days, 80 दिन का कठोर तप करते हैं लगातार at a stretch, after which he achieved Kaivalya. Now remember this, वही सुप्रीम नॉलेज जिसको बुद्धिज्म के अंदर निर्वाण कहा गया है, उसी सुप्रीम नॉलेज को JAINISM के अंदर कैवल्य कहा गया है। तो ये नाम अलग-अलग है, लेकिन मीनिंग दोनों का, इंटरप्रिटेशन दोनों का बिल्कुल सेम है। ठीक है, तो ये बात रही कि इनको कैवल्य की प्राप्ति होती है। कैवल्य की प्राप्ति होने के बाद what he does that he comes back to the civilization.
And now his objective was to preach what is truth, what should be there in the society, how should people live, what should be the way of life. इस ऑब्जेक्टिव के साथ ये नॉलेज गेन करने के बाद वापस सोसाइटी में आते हैं and then he preaches the four important principles of Jainism. What were those four important principles of Jainism? तो वो चार इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल JAINISM के क्या थे, एक एक करके अपन देखते हैं। बहुत सिंपल और छोटे छोटे प्रिंसिपल्स है। पहला है सत्य, दूसरा है अहिंसा, तीसरा है अस्तेय और चौथा है अपरिग्रह। ठीक है, ये सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, इसी ऑर्डर में आप याद कर लेना। बिल्कुल सही, बहुत सारों ने लिख दिया, मुझे पता था आप लोग लिख दोगे इसको। ठीक है, तो अब बात करते हैं सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ये होता क्या है। सबसे पहली बात करते हैं सत्य की। आ, मैं पहले भी बता चुका हूं सत्य की डेफिनेशन, एक बार आपसे पूछता हूं किसी को याद है, what is Satya, truth क्या होता है, आप कैसे डिफाइन करोगे सत्य को? सत्य मतलब ने, never lie, death is true, non lying. ठीक है, झूठ नहीं बोलना ही सत्य है, लेकिन सत्य की एक डेफिनेशन क्या होगी? ओरिजिनल एस्पेक्ट्स, ट्रूथ, ब्रह्म। ठीक है, झूठ नहीं बोलना सत्य होता है, लेकिन सत्य को डिफाइन कैसे करोगे? याद रखना, सत्य वो होता है जिसे सिद्ध किया जा सके। One which can be proven is truth, जिसे सिद्ध किया जा सके वो सत्य है। तो वो कहते हैं कि एक इंसान को हमेशा सच बोलना चाहिए। सच बोलने से क्या होगा? बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हो जाएगी सच बोलने से। आप जानते हैं कि सच बोलने के क्या फ़ायदे होते हैं। शायद सच बोलने के शॉर्ट टर्म नुकसान हो सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म फ़ायदे होते हैं। और, अ, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ह्यूमंस जो होते हैं ना, ह्यूमंस एक ऐसी स्पीशी है जो कि ग्रुप में रहते हैं, और ग्रुप में एक दूसरे के ऊपर भरोसा करके रहना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में सत्य ना बोलना इस ग्रुप के भरोसे को तोड़ता है। Ultimately humans as a group टूट सकते हैं और वो ह्यूमंस के लिए अच्छा नहीं होगा। तो सत्य बोलना कोई ऐसी बात नहीं कि सत्य बोलना कोई बहुत बड़ा पुण्य का काम है या पाप लगेगा। ह्यूमंस जो कि ग्रुप में रहते हैं, अगर उस ग्रुप को बनाए रखना है तो सत्य बोलना ज़रूरी होगा। तो वो ग्रुप बना रहेगा, नहीं तो लोग टूट जाएँगे, एक दूसरे से झूठ बोल बोल के अलग अलग हो जाएँगे। और छोटे छोटे ग्रुप्स में या इंडिविजुअली ह्यूमंस एक सक्सेसफुल स्पीशी नहीं है। तो ह्यूमंस के एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी है सत्य बोलना। अहिंसा non violence again humans group में रहते और वहाँ पर अगर वायलेंस होगी तो फिर ये ग्रुप टूट जाएगा। इसीलिए नॉन वायलेंस मन से, वचन से, कर्म से, जैन रिलीजन नॉन वायलेंस के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करता है। जैन रिलीजन नॉन वायलेंस के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करता है और ये एम्फेसिस इसीलिए करता है क्योंकि वो ये मानता है कि हर ऑब्जेक्ट के अंदर, हर छोटे से छोटे लिविंग बीइंग के अंदर एक सोल होती है और जब आप उसको तकलीफ पहुंचाते हो, कुछ वायलेंस उसके साथ करते हो, तो उसको भी वैसा ही दर्द होता है, वैसी तकलीफ होती जैसे कि आपको होता है। इसीलिए आप नहीं चाहते हो जो कि आपके साथ हो तो आपको भी किसी के साथ नहीं करना चाहिए। इसीलिए अहिंसा का कॉन्सेप्ट आता है। अस्तेय, अस्तेय का लिटरल मीनिंग होता है कि चोरी नहीं करना, किसी को चोरी नहीं करना, किसी से बिना पूछे उसकी कोई चीज़ यूज़ नहीं करना, किसी को धोखा नहीं देना। This is the asteya aspect. And fourth is aparigraha. Aparigraha एक ऐसा एस्पेक्ट है जिसका मतलब होता है नॉन एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ, अपनी जरूरत से ज्यादा वेल्थ इकट्ठी नहीं करना। पुराने वक्त में या अभी भी हम देखते हैं कि लोग जमाखोरी करते हैं, अपने पास बहुत सारी वेल्थ, अपने पास बहुत सारा अनाज रख लेते और बहुत सारा अनाज ब्लॉक कर देते। जब अनाज ब्लॉक हो जाता है तो मार्केट में उसकी कमी हो जाती है, तो उसकी कीमतों में उछाल आता है। जैसे ही उछाल आता है तो फिर वो धीरे धीरे उसको रिलीज करते हैं and they earn, they increase their margin of profit by this. इस तरह के ट्रेंड्स पुराने ज़माने में भी होते थे। जैन रिलीजन को फॉलो करने वाली बहुत बड़े नंबर्स में और ट्रेडिंग कम्युनिटीज होती थी जो इस तरह की चीज़ें करती थी अपने मुनाफे को आगे बढ़ाने के लिए। और इसीलिए लॉर्ड पार्श्वनाथ ने ये कहा था कि अपरिग्रह यानी कि अपनी ज़रूरत से ज़्यादा वेल्थ को एक्यूमुलेट नहीं करना है। तो ये चार प्रिंसिपल्स इन्होंने दिए थे, as a result of which as a result of which ये आइडियोलॉजी बहुत पॉपुलर हो गई। ये आइडियोलॉजी पॉपुलर हुई और इनके फॉलोअर्स ईस्टर्न इंडिया में बहुत बड़े नंबर्स में हो गए। पहली बार ऐसा हुआ था कि ये आइडियोलॉजी के फॉलोअर्स लैक्स में चले गए थे, लाखों में चले गए थे। तो ये एक रिफॉर्मर माने जाते हैं लॉर्ड पार्श्वनाथ। तीर्थंकर तो इनसे पहले भी आए थे और तीर्थंकरों ने इस तरह की बातें पहले भी प्रीच करी थी। ये पहले तीर्थंकर नहीं रहे होंगे जिन्होंने इस तरह की बातें प्रीच करी थी, but for वेरियस रीजंस वो उतना पॉपुलैरिटी नहीं हो पाई, लेकिन इनके वक्त ही पॉपुलैरिटी हो गई, इसीलिए इनको हिस्टोरियंस ने मान लिया था कि ये एक बहुत बड़े रिफॉर्मर है, तो हमको भी अभी बुक्स के हिसाब से चलना चाहिए, तो हम भी इनको रिफॉर्मर मानेंगे जैनिज्म में। लेकिन याद रहे कि अभी तक ये जैनिज्म नहीं हुआ है, अभी भी निर्ग्रंथ ही चल रहा है, अभी तक वो वर्ड जैनिज्म एग्जिस्टेंस में नहीं आया है। ठीक है, अब बात करते हैं लॉर्ड पार्श्वनाथ के बाद में क्या होता है। तो लॉर्ड पार्श्वनाथ के बाद जो अगले रिवियर्ड फिगर हैं जैन रिलीजन के अंदर, वो रिवियर्ड फिगर हैं महावीर स्वामी। अहिंसा को दोबारा एक्सप्लेन करने का आप बोल रहे हो, मैं कर देता हूं अहिंसा। जैसे कि मैंने आपको बोला कि मन से किसी के बारे में बुरा नहीं बोलना, वचन से किसी को मन, मन से किसी के बारे में बुरा सोचना नहीं, वचन से किसी का बुरा बोलना नहीं, और कर्म से किसी का बुरा करना नहीं। जैनिज्म का नॉन वायलेंस ये है, मनसा वाचा कर्मणा, मन से वचन से और कर्म से किसी का बुरा नहीं करना, सोचना बोलना, ये नॉन वायलेंस है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना, क्योंकि हर किसी के अंदर एक आत्मा होती है और उसको दुख होता है, परेशानी होती है, जैसे आपको भी हो सकती है। तो दिस इज नॉन वायलेंस. ठीक है, <clears throat> किसी ने क्वेश्चन पूछा है what is the one path people should follow, कौन सा रास्ता है जो लोगों को फॉलो करना चाहिए। इसका आंसर मैं आपको इसी चैप्टर में थोड़ा आगे दूंगा। ठीक है, महावीर स्वामी की हम बात करते हैं। अब महावीर स्वामी की जब हम बात करते हैं तो पहले तो इनके बेसिक जो इन, इनकी फैमिली और इनकी अर्ली लाइफ से जुड़े हुए फैक्ट्स है उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज, born in 540 BC. Modern historians ने ये कंक्लूड किया है, दो डेट्स के बीच में बहुत कंफ्यूजन होता है, एक फाइव कुछ बोलते हैं 599 बीसी, कुछ बोलते हैं 540 बीसी, लेकिन इट इज लार्जली एक्सेप्टेड कि 540 बीसी में इनका जन्म हुआ था। ये वही दौर है जब लॉर्ड बुद्ध भी जवान हो चुके थे। ये वही दौर है जब बुद्ध और महावीर जैसे दो महापुरुष भारत की धरती पर एक साथ रहा करते थे। 540 बीसी में इनका जन्म होता है and like other reformers of Jainism he was also born in the royal family. इनका भी शाही परिवार के अंदर जन्म हुआ था। तो कौन से शाही परिवार में जन्म हुआ था? तो ही बिलोंग्ड, तो ही बिलोंग्ड टू जिनात्रिक क्लैन। जैसे हमने बात करी थी ना कि लॉर्ड बुद्ध शाक्य क्षत्रिय क्लैन के थे, वैसे ही ये जिनात्रिक क्लैन में इनका जन्म हुआ था। अब इनके फादर का नाम याद कर लेते हैं। तो इनके फादर का नाम वही था जो गौतम बुद्ध का ओरिजिनल नाम था, सिद्धार्थ।
इनकी मदर त्रिशला देवी। इनकी मदर से जुड़ा हुआ एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आप याद रखना, इनकी mother she was the sister of king Chetak of Vrijji. Vrijji महाजनपद एक बहुत बड़ा महाजनपद है, आगे हम बात भी करेंगे उसकी। उसके राजा थे चेतक, उनकी बहन थी त्रिशला देवी। तो ये एक बहुत बड़े रॉयल फैमिली से बिलोंग करती थी इनकी मदर। अब जब इन दोनों का बेटा होता है तो इनका जो बेटा होता है उसका नाम होता है वृद्धिमान, या फिर उनको वर्धमान भी बोल देते थे, पर ओरिजिनली वो वृद्धिमान था। इनका जब जन्म हुआ था तो उस साल जब इस, उस वक्त हार्वेस्ट चल रहा था और बहुत ही बढ़िया हार्वेस्ट हुआ था, बहुत जिसको हम बोलते हैं ना बम्पर प्रोडक्शन हुआ था, तो इसीलिए इनके पेरेंट्स ने इनका नाम रखा था Wriddhiman, one who propagates the growth, जो बढ़ोतरी करता है, जो ग्रोथ करता है। तो ठीक है, तो इनका वृद्धिमान नाम रखा था, लेकिन वर्धमान के नाम से भी इनको जाना जाता है। अब इनकी ज्यादातर जो हमको इंफॉर्मेशन मिलती जिसको हिस्टोरिकली ऑथेंटिक माना गया है, वो श्वेतांबर लिटरेचर से मिलती है। श्वेतांबर हम देखेंगे कि आगे जैनिज्म में भी डिविजन्स होते हैं दिगंबर और श्वेतांबर में, तो जो श्वेतांबर, अ, सेक्ट ऑफ जैनिज्म है उसके लिटरेचर्स को ज्यादा ऑथेंटिक माना जाता है। तो according to the Shwetambar literatures, Wriddhiman और Vardhaman was married. Digambar Jain literature से ये कहते हैं कि इनकी पेरेंट्स ने इनकी शादी करने की कोशिश करी थी, लेकिन इन्होंने इनकार कर दिया, रेजिस्ट किया और शादी नहीं की। And all his life he practised brahmacharya. लेकिन श्वेतांबर टेक्स्ट ये कहते हैं कि ही married Yashoda, princess Yashoda. Princess Yashoda से इन्होंने विवाह किया and he also had a daughter with her, daughter Anonja. तो श्वेतांबर ट्रेडिशन को ज्यादा एक्सेप्ट किया जाता है कि he was married to Yashoda and he also had a daughter named Anonja Priyadarshini. तो ये इनकी एक तो पूरी फैमिली हो गई, बिल्कुल वैसी ही कहानी चल रही इनकी जैसी लॉर्ड बुद्ध की चल रही थी कि शादी हो गई, बच्चा हो गया। At the age of thirty years, तीस साल की उम्र में, तीस साल की उम्र में इनका at the age of thirty years he started ascetic life. इन्होंने कैसा जीवन शुरू कर दिया? संन्यासी जीवन शुरू कर दिया। इन्होंने बोला कि मुझे सुप्रीम नॉलेज अटेन करना है। इनके पेरेंट्स की डेथ हुई थी। पेरेंट्स की डेथ के बाद whatever had came in his mind, he must have started asking question about the life and death and the uh, need to live a life, just like जैसे कि लॉर्ड बुद्ध ने भी शुरू किए थे क्वेश्चंस, इस तरह के थॉट्स इनके माइंड में आए होंगे। And then influenced by the Nirgrantha ideology he assumed ascetic life. ये एक निर्ग्रंथ सेक्ट के एसेटिक बन गए थे। अब निर्ग्रंथ सेक्ट के जब ये एसेटिक बन गए, इन्होंने भी घर छोड़ दिया, ये भी जंगलों में रहने लग गए। And for 12 years he remained, या ऐसा नहीं, एसेटिक तो देखो ये अपने लाइफ लॉन्ग रहे थे, for 12 years he lived hard life, क्योंकि ये हार्ड जो 12 साल थे ना, ये 12 साल में इनको सुप्रीम नॉलेज नहीं मिला था, ये केवलिन नहीं बने थे, इनको कैवल्य ज्ञान नहीं मिला था। तो ये 12 साल वो खोज में गए। He was not like Gautam Buddha, ये गौतम बुद्ध सिद्धार्थ की तरह नहीं थे जो 6 साल में ही उनको सुप्रीम नॉलेज मिल गया था। इनको दोगुना वक्त लग गया, इनको 12 साल लग गए और बहुत डिफिकल्ट इन्होंने लाइफ जी, because he was living ascetic life based on Nirgrantha ideology. Nirgrantha ideology के ऊपर आधारित एसेटिक लाइफ ये जी रहे थे, जिसमें सबसे पहली कंडीशन होती थी टू ऑब्जर्व कंप्लीट न्यूडिटी। और उस प्रोसेस में लोग एक्सेप्ट नहीं करते थे। ऐसे कई कई ऐसे गाँव होते थे जो न्यूड भिक्षुओं को अपने गाँव आने नहीं देते थे, घुसने नहीं देते थे, उनको भिक्षा नहीं देते थे। ऊपर से निर्ग्रंथ आइडियोलॉजी नॉन वायलेंस को फॉलो करती थी, तो फूड को लेकर भी इनके पास में चॉइसेस बहुत कम थी और बहुत सारे गाँव इनको अपने इलाके में एंटर ही नहीं होने देते थे। तो भूखा रहना पड़ा, मौसम की मार सहनी पड़ी, लोगों के ताने सहने पड़े। कई गाँव में जाते थे तो लोग इनके ऊपर पत्थर भी फेंक दिया करते थे, मार दिया करते थे। ये सारी हार्डशिप्स को इन्होंने 12 साल तक झेला था। 12 साल बाद after 12 years he achieved he achieved supreme knowledge, that is Kaivalya in JAINISM. अब इनको कैवल्य की प्राप्ति होती, कहां पे प्राप्ति होती है, तो ये भी फैक्ट के तौर पे याद रख लेना, जिम्भिका ग्राम।
प्रेजेंट डे बिहार में जिम्बिका ग्राम में इनको रिजुपालिका नदी के किनारे सुप्रीम नॉलेज की प्राप्ति होती है। एक साल के वृक्ष के नीचे बैठकर ये ध्यान कर रहे होते हैं। याद रखना, लॉर्ड बुद्ध को पीपल के वृक्ष के नीचे, पीपल के ट्री के नीचे बैठ के सुप्रीम नॉलेज मिला था। इनको साल के पेड़ के नीचे बैठ के सुप्रीम नॉलेज मिला था। और भी देख लो भारत में कौन-कौन से पेड़ होते हैं, सबके नीचे बैठ के पढ़ के देख लेना, पता नहीं कहाँ से कुछ मिल जाए आपको। तो जिम्भिका ग्राम में रिजुपालिका नदी के किनारे एक साल के पेड़ के नीचे जब ये बैठे थे, उस वक्त इनको क्या प्राप्त हुआ था? इनको कैवल्य ज्ञान प्राप्त हुआ था। और कैवल्य ज्ञान प्राप्त होने के बाद इन्होंने प्रीचिंग करी ऑल his life. 42 years की इनकी एज हो गई थी जब इनको सुप्रीम नॉलेज मिला था। 72 इयर्स की एज में इनकी डेथ हो गई थी। तो अगले 30 साल तक इन्होंने वही किया जो लॉर्ड बुद्ध ने भी निर्वाण हासिल करने के बाद किया था, और वो थी प्रीचिंग, ज्यादा से ज्यादा प्रीचिंग। <clears throat> ठीक है, अब बात आती है कि इन्होंने जो प्रीचिंग करी उस प्रीचिंग में इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी। तो वैसे तो हम आगे डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या इनकी प्रीचिंग थी, क्या-क्या इनकी टीचिंग्स थी, लेकिन एक बात जो यूनिक है, जो आप सब लोग मैं देख चुका था, पहले ही लिख चुके थे बहुत सारे लोग कमेंट में, पर ठीक है मुझे तो बताना ही पड़ेगा ना, तो मैं बता देता हूं कि एक यूनिक चीज जो उन्होंने प्रीच करी थी वो थी ब्रह्मचर्य। ये यूनिक एस्पेक्ट इन्होंने प्रीच किया था। जो प्रीवियस हमने चार टीचिंग्स देखी थी, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, इस चारों में एक को ऐड कर दिया इन्होंने, ब्रह्मचर्य को, और इस ये मिल गए, अब हो गई टोटल हो गई पांच टीचिंग्स। पहले तो चार टीचिंग्स थी, अब इसमें एक जुड़ गई तो पांचवी हो गई। इन्हें ही, इन पांच टीचिंग्स को ही कहते हैं जैन रिलीजन के पंच महाव्रत। तो याद रखना, जैन रिलीजन के पंच महाव्रत क्या होते हैं? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। तो इन्होंने ब्रह्मचर्य को ऐड किया था। लेकिन इसके अलावा और दूसरी टीचिंग्स इनकी क्या थी, एक एक करके सारी टीचिंग्स हम पढ़ते हैं और उसको देखते हैं क्या थी सारी टीचिंग्स। तो सबसे पहली टीचिंग, महावीर रिजेक्टेड वैदिक प्रिंसिपल्स। तो ये बात बहुत अच्छे से याद रखना कि लॉर्ड बुद्ध हो या महावीर हो, दोनों ने ही वैदिक अथॉरिटी को डिनाई किया था। और मैं बार-बार रिपीट करता हूं ये बात कि इन्होंने वैदिक अथॉरिटी को डिनाई किया था, है ना, इन्होंने वेदों को डिनाई नहीं कर दिया। खुद इनकी बहुत सारी फिलॉसफी कहीं ना कहीं वेदों के अंदर जिक्र की हुई थी, लेकिन वेद ही आर्य सत्य है, अल्टीमेट ट्रूथ है, इस बात को इन्होंने डिनाई किया था।
दूसरा point He did not believe in God's existence. According to him, the universe is a product of natural phenomena of cause and effect. तो ये भी लॉर्ड बुद्ध की तरह ही थे जो कि ईश्वर के एग्जिस्टेंस को नहीं मानते थे। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, सोचने वाली बात है कि उस वक्त के दो ऐसे लोग जिनके बारे में ये माना जाता है कि उन्होंने सुप्रीम नॉलेज हासिल किया है, दोनों ही गॉड के एग्जिस्टेंस को डिनाई कर रहे थे। और आगे बात आती है he believed in karma and transmigration of soul लेकिन unlike the Buddhism Jainism always believed in the principle of existence of soul आत्मा के अस्तित्व में जैनिज्म बिलीव करता है। मैंने भी बताया था थोड़ी देर पहले आपको कि छोटे से छोटे जीव में भी वो आत्मा का वास मानता है और आत्मा सबकी बराबर मानता है। चाहे हाथी हो, इंसान हो या चींटी हो, आत्मा सबकी एक ही होती, एक जैसी होती है। और इसीलिए किसी को भी कष्ट नहीं देना चाहिए, इसीलिए तो वो फॉलो करते नॉन वायलेंस और जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कर्म, ये भी बात मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि इंडिया की जो एंशिएंट रिलीजन्स हैं, चाहे वैदिक रिलीजन हो, चाहे बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, ये सारे ही रिलीजन एक बात पर अग्री करते हैं, वो है कर्म, कि आपके साथ वही होगा जैसा आप कर्म करोगे। अच्छा करोगे तो अच्छा होगा, बुरा करोगे तो बुरा होगा। चाहे आप गॉड को मानो या नहीं मानो, वैदिक रिलीजन मानता है देवी देवताओं को, लेकिन कर्म की बात करता है। हिंदू रिलीजन के अंदर भी कर्म से बड़ा कुछ भी नहीं, कर्म से बड़ा कुछ भी नहीं है हिंदू रिलीजन के अंदर। इवन हमारे देवी देवता जो है ना, वो भी कर्म के दायरे में है। हम पुराणों में बहुत सारी कहानियाँ देखते हैं ना कि लॉर्ड शिव है, लॉर्ड लॉर्ड शिव ने किसी राक्षस को, लॉर्ड शिव ने किसी राक्षस को क्या कर दिया, वरदान दे दिया कि तुम जिसके भी सर पे हाथ रखोगे वो जल के भस्म हो जाएगा। अब वो एक दिन राक्षस लॉर्ड शिव के सर पे हाथ रखने आ गया, तो बड़ी मुश्किल से उसको बचाया गया। यानी कि कहानी क्या बता रही है आपको? कहानी ये बता रही है कि शिव ने भी एक कर्म ऐसा किया जो उन्हें नहीं करना चाहिए होगा, और अगर उन्होंने किया तो उसका फल भी उनको मिला। तो हमारे कल्चर में, रिलीजन में कर्म से बड़ा कोई भी नहीं है। तो ये यहाँ पर भी ये बात आती है कि कर्म आत्मा दोनों के कॉन्सेप्ट को ये बिलीव करते हैं। उसके बाद में ये बात आगे है कि जैसे कर्म करेंगे वैसे ही फल मिलेगा। ये ऑस्टेरिटी यानी ब्रह्मचर्य और नॉन वायलेंस को फॉलो करने की बात अगेन एक ऐसा फैक्ट है जो हम डिस्कस कर चुके हैं। इन्होंने वर्ण सिस्टम को, इन्होंने वर्ण सिस्टम को कंप्लीटली रिजेक्ट नहीं किया। एक बात बहुत अच्छे से याद रख लेना बुद्धिज्म और जैनिज्म के बीच में डिफरेंस की, कि इन्होंने यानी कि लॉर्ड बुद्ध ने वर्ण सिस्टम को कंप्लीटली रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन जैनिज्म ने वर्ण सिस्टम को रिजेक्ट नहीं किया, पर उन्होंने ये कहा कि जन्म से नहीं तय होगा, कर्म से तय होगा कि कौन कैसा है। और बहुत रैशनल बात थी, बहुत सही बात थी कि इन्होंने वर्ण सिस्टम को, और मैंने वैसे भी आपको बताया था कि वर्ण आप मानो या ना मानो, वर्ण तो है ही दुनिया के अंदर। जो मिलिट्री सर्विस कर रहा है वो क्षत्रिय है, जो रिसर्च कर रहा है, स्टडी कर रहा है वो ब्राह्मण है, जो ट्रेड कर रहा है वो वैश्य है। उसको कुछ भी कह दो ना आप, उसको ट्रेडर कह दो, उसको स्कॉलर कह दो, उसको वॉरियर कह दो, लेकिन काम तो वही है ना। इसीलिए इन्होंने भी सोचा कि यार इस चारों से तो चलती है दुनिया, इसलिए इसको रिजेक्ट नहीं किया उन्होंने। पर उन्होंने ये भी कहा कि नॉट बाय बर्थ, ये जन्म से तय नहीं होगा कि कौन क्या होगा। आगे हम बात करते हैं, इनका जो एसेटिसिज्म था जैन रिलीजन के अंदर, asceticism was taken to a great length. Starvation, nudity, self mortification were expounded. एक एक करके मैं आपको बताता हूं कि ये सारी चीजें क्या होती है। सबसे पहली चीज स्टार्वेशन, यानी कि ये लोग भूखा रहते हैं, बहुत लंबे लंबे समय तक भूखे रहते हैं, तप करते हैं। जब ये कुछ तरह के तप करते हैं तो ये लोग लंबे समय तक भोजन नहीं करते, तो ये अपने आप को तकलीफ देते हैं। फिर बात आती है न्यूडिटी की, तो ये भी कॉमन फैक्ट है कि जैन मॉन्क्स अपने वस्त्रों को त्याग देते हैं। ऐसा क्यों होता है? जैन मॉन्क्स अपने वस्त्रों को क्यों त्याग देते हैं? खासतौर पे हम देखते हैं ना दिगंबर जैन मॉन्क्स जो होते हैं वो न्यूडिटी ऑब्जर्व करते हैं, ऐसा क्यों है? क्या कोई बता सकता है कमेंट करके? ब्रह्मचर्य में बताता हूं क्या होता है, ठीक है, एक आप लोग बताओ मुझे लिख के कि क्या होता है, न्यूडिटी को क्यों ऑब्जर्व करते हैं Jain monks. Anjali answered for hard life. नहीं, बात सिर्फ हार्ड लाइफ की नहीं है, बात यह है यहाँ पे न्यूडिटी ऑब्जर्व करने की दो चीज। सबसे पहली चीज जैन रिलीजन के अंदर ये मानी गई है कि एक मॉन्क अगर है, a monk should hold nothing. एक मॉन्क की कोई पोजेशन नहीं होने चाहिए, एक मॉन्क का कोई क्या नहीं होना चाहिए, पोजेशंस नहीं। अब कपड़े अगर आप लेते हो, पहनते हो, तो कपड़े भले आप एक ही कपड़े पहनो लाइफ लॉन्ग, लेकिन वो भी आपका पोजेशन हो गया ना। तो ये माना जाता है कि एक मॉन्क को कोई पोजेशन ही नहीं रखना चाहिए, इसीलिए एक वजह है कि वो कपड़े नहीं पहनते। दूसरी चीज कि कोई कपड़े क्यों पहनता है, क्योंकि अगर वो ना पहनेगा तो उसको शर्म आएगी।
तो ये जो शर्म आने वाली बात है, ये बात भी कॉन्शियसनेस की बात है कि you are conscious about what others are thinking about you. तो उस कॉन्शियसनेस से भी उस मॉन्क को निकलना है और इसीलिए वो न्यूडिटी को ऑब्जर्व करते हैं। वो कहते हैं कि चारों दिशाएँ ही हमारा अंबर है, we don't need them. तो ये उनकी बहुत बड़ी फिलॉसफी है, तो इसीलिए वो न्यूडिटी ऑब्जर्व करते हैं। And then come self mortification. Self mortification यानी कि खुद को खत्म कर देना। जैन रिलीजन के अंदर एक प्रैक्टिस होती है, उसको श्वेतांबर जैन संथारा कहते हैं, दिगंबर जैन संलेखना कहते हैं। लेकिन इसमें होता यह है कि कोई मॉन्क, कोई ओल्ड एज्ड मॉन्क जब ये देख लेता है कि now he is बहुत एज हो गई है उसको, जितना नॉलेज वो गेन कर सकते थे वो कर चुके, तो ग्रेजुअली वो फूड इनटेक कम कर देते और धीरे धीरे कम करते करते फूड इनटेक खत्म कर देते हैं, सिर्फ वाटर इनटेक करते रहते हैं और ग्रेजुअली वाटर इनटेक भी कम करते जाते हैं और एक दिन वाटर इनटेक भी खत्म कर देते हैं। बाय that time उनकी बॉडी इतनी वीक हो जाती है कि वो कोलैप्स हो जाती है और डेथ हो जाती है। जैन मॉन्क से मानते हैं कि इस तरह से सेल्फ मॉर्टिफिकेशन करने से, संलेखना संथारा करने से जन्म और मृत्यु के चक्र से छुटकारा मिल जाएगा, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। तो ये वाली जो बात है, ये वाली बात है सेल्फ मॉर्टिफिकेशन की। तो ये समझ गए होंगे आप। और आगे हम देखेंगे कि मौर्यन एम्पायर के पहले एम्परर चंद्रगुप्त मौर्य, जो बाद में जैन बन जाते हैं, वो भी इसी सेल्फ मॉर्टिफिकेशन के थ्रू अपनी लाइफ, अपने आप को ख़त्म करते हैं। साउथ इंडिया में वो जाते हैं और साउथ इंडिया में जाके संलेखना प्रैक्टिस करते हैं। इस तरह से वो अपने आप को एंड करते हैं। तो ये हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ एक्ट है जैन रिलीजन का, सेल्फ मॉर्टिफिकेशन, संथारा या संलेखना। मुस्लिम रिलीजन के बारे में भी कुछ बताइए, बिल्कुल बताऊंगा, लेकिन वो तब जब वो चैप्टर आएगा मेडाइवल हिस्ट्री वगैरह में, तब मैं बताऊंगा डेफिनेटली। जैन रिलीजन दो एलिमेंट्स को मानता है दुनिया में, एक जीव और एक आत्मा, है ना। तो जीव जो होता है वो कॉन्शियस होता है उनके हिसाब से, और जो कॉन्शियस माइंड है वो जीव है, और जो सब कॉन्शियस माइंड है वो आत्मा है। उसके अलावा जैनिज्म के तीन इंपॉर्टेंट रत्न होते हैं जिसको बोलते हैं त्रिरत्न, वो बहुत अच्छे से याद कर लेना, वो ये हैं त्रिरत्न ऑफ जैनिज्म, त्रिरत्न ऑफ जैनिज्म। तो ये त्रिरत्न क्या है? सम्यक विश्वास, राइट फेथ, सम्यक ज्ञान, राइट नॉलेज, और सम्यक कर्म यानी कि राइट कंडक्ट। इसको बहुत अच्छे से याद कर लेना, ये त्रिरत्न है जैन रिलीजन के, ठीक है। अब बात आती है वही सारे फैक्ट्स की जो मैंने आपको बताया, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह एंड ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य के बारे में किसी ने क्वेश्चन पूछा था कि ब्रह्मचर्य क्या होता है। ब्रह्मचर्य के बारे में एक बार पहले भी मैंने आपको बताया था कि ब्रह्मचर्य क्या होता है। जब मैं आपको वैदिक रिलीजन की सोसाइटी में आश्रम व्यवस्था बता रहा था तब भी मैंने ब्रह्मचर्य के बारे में बात करी थी। आज फिर से बात करूंगा। ब्रह्मा की तरह आचरण करना। पार्थव चौहा-, चौहान, आपने पूछा है कि गौतम बुद्ध की डेथ कैसे हुई थी। मैं आपको बताता हूँ गौतम बुद्ध की डेथ शायद मैं बताना भूल गया था, इसलिए अच्छा क्वेश्चन मैं बता देता हूँ। देखिए, ये एक स्टोरी है जो बुद्धिस्ट लिटरेचर से हमको हासिल होती है। वो स्टोरी ये कहती है कि लॉर्ड बुद्ध ऑलरेडी बहुत बूढ़े हो चुके थे, कुशीनगर में थे, प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश वाले इलाके में, और वहाँ पे वो मेडिटेशन के लिए किसी केव में गए हुए थे। बहुत दिनों के मेडिटेशन के बाद जब वो केव से बाहर आते तो वो भिक्षा मांगते हैं गांव में लोगों से। अब देखिए, ये वो वक्त है जब लॉर्ड बुद्ध 80 साल के हो गए थे और बहुत पॉपुलर हो गए थे, बहुत बड़े फिगर हो गए थे इंडिया के अंदर। तो सब लोग इंतज़ार कर रहे थे गुफा के बाहर कि कब वो निकलेंगे मेडिटेशन से। सब लोग हाथ जोड़ के खड़े थे, दर्शन मिलेंगे उनके, उपदेश सुनने को मिलेंगे। वो बाहर निकलते हैं और बाहर निकल के अपना पात्र सबको ब-, लोगों को दिखाते हैं और उनसे बोलते हैं कि मुझे भूख लगी, मुझे भोजन दे दो। अब जैसे ही ये बात पता चली कि लॉर्ड बुद्ध को भूख लगी है, उनको भोजन चाहिए, सब लोग अपने घर जाते हैं दौड़ के और हर कोई जो बेस्ट चीज़ बना सकता था वो लेके आते हैं। अब बहुत भीड़ लग जाती है, सब लोग बहुत सारा खाना ले आते हैं, हर किसी के पास कुछ ना कुछ था उनको भिक्षा में देने के लिए, लेकिन लॉर्ड बुद्ध तो किसी एक से ही भिक्षा ले सकते थे। तो लॉर्ड बुद्ध ने कहा कि इस भीड़ में सबसे दरिद्र, सबसे पीछे खड़ा हुआ व्यक्ति कौन है, तो उसको आगे बुलाते हैं। भाई वो कहते हैं कि जो ये जो लाए हैं ना, मैं वही खाऊंगा। अब वो क्या लाए थे इसके बारे में भी अलग-अलग, अ, लिटरेचर्स में अलग-अलग बातें लिखी। कुछ कहते हैं कि वो पॉर्क लेके आया था पका के, यानी कि सुअर का गोश्त। कुछ कहते हैं कि वो कुछ मशरूम वगैरह पका के लाया था। तो जो भी वो पका के लाया था या दोनों पका के लाया था, लॉर्ड बुद्ध ने उसको ग्रहण किया और उसके बाद लॉर्ड बुद्ध की तबीयत खराब हो गई। मिस्टर मयंक, पिज्जा खाओगे आप? अब दोबारा इस तरह का कमेंट किया, इस तरह की जो मैं बात कर रहा हूं उस बीच अगर ऐसा कमेंट किया तो फिर मैं बताऊंगा आपको। दोबारा इस तरह का कमेंट दिखना नहीं चाहिए मुझे। जब कोई सीरियस बात चल रही है तो मजाक नहीं होगा। मजाक तभी होगा जब मैं मजाक करूंगा। मेरे मजाक करे बगैर किसी ने भी मजाक किया तो मैं उसको बाहर करवा दूंगा यहां से। ये, और ये मैं बोल रहा हूं, when I say it, I mean it। मेरे को यहां पे कोई भी चीप चीज नहीं चाहिए बिल्कुल भी। जब मैं मजाक करूंगा ना तभी आप फॉलो कर सकते हो।
ठीक है, तो वो पॉर्क का मीट खा के कुछ कहते हैं हिस्टोरियंस की उनकी तबीयत खराब हो गई और उसके कारण उनकी डेथ हुई। कुछ हिस्टोरियंस बोलते हैं कि वो ऑलरेडी बहुत ओल्ड एज में आ चुके थे और उनके बॉडी ने अब धीरे धीरे वर्क करना बंद कर दिया था उनके ऑर्गन्स ने, इसीलिए उनकी डेथ होती है। तो इस तरह से उनकी डेथ होती, जो आपने पूछा था पार्थ क्वेश्चन, आपको होपफुली आंसर मिल गया होगा। तो ब्रह्मचर्य की हम बात कर रहे थे कि ब्रह्मा की तरह आचरण करना, इसे ब्रह्मचर्य कहते हैं। ब्रह्मा कैसा आचरण करते हैं? संयम के साथ, पेशेंस के साथ, लग्जरी की तरफ नहीं जाना और लिमिटेड में रहना, लिमिटेड रिसोर्सेस का यूज करके अपनी लाइफ को जीना। बेसिकली यह है ब्रह्मचर्य। लेकिन ब्रह्मचर्य को ज्यादातर किससे जोड़ दिया जाता है? शादी नहीं करना। देखिए, अगर लॉर्ड महावीर ने ब्रह्मचर्य का प्रिंसिपल दिया था तो फिर तो जैन रिलीजन आगे ही नहीं बढ़ना था, क्योंकि कोई शादी ही नहीं करता। कोई शादी नहीं करता तो आज तक हम फिर जैन रिलीजन के फॉलोअर्स को कैसे देख रहे होते? तो बात ब्रह्मचर्य की यह नहीं है कि शादी नहीं करना, बात ब्रह्मचर्य की यह है कि लाइफ में हमेशा कोई भी काम करो तो एक संयम के साथ करो, उस काम को ओवर लग्जराइज नहीं कर देना कभी भी। बेसिकली यही ब्रह्मचर्य था जो लॉर्ड महावीर समझा रहे थे। दरअसल हुआ यह था कि वो जो दौर था ना लॉर्ड महावीर की लाइफ का, वो दौर ऐसा था कि भारत में सेकेंड अर्बनाइजेशन आ गया था। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद दोबारा भारत में एक ऐसी कंडीशंस आई थी कि बहुत वेल्थ हो गई थी, बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन होने लग गया था। इसीलिए लोग, वेल्दी लोग जो है लग्जरी, ओवर लग्जरी में रहना शुरू कर चुके थे। यही वजह है कि लॉर्ड पार्श्वनाथ ने, यही वजह है कि लॉर्ड पार्श्वनाथ ने, <clears throat> सॉरी, लॉर्ड महावीर ने ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए कहा था कि वो उतनी लग्जरी में मत रहो, क्योंकि उतनी लग्जरी में तब तुम ही रह सक, तभी रह सकते हो तुम जब तुम अपरिग्रह नहीं कर रहे हो। तुमने अपनी जरूरत से ज्यादा वेल्थ इकट्ठी कर ली तो ही तो तुम लग्जरी में रह पाओगे। इसीलिए ब्रह्मचर्य का पालन करो, जरूरत पड़े नहीं पड़ेगी अपरिग्रह को वायोलेट करने की। मेरा पॉइंट समझ गए होंगे आप लोग, ठीक है। तो ये तो सारी बात हुई इनकी टीचिंग्स की। अब दूसरी बात करते हैं इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखनी है, मैं वो सारे फैक्ट्स आपको बता देता हूँ। क्वेश्चंस वैसे बहुत मुझे लगता नहीं इसमें से पूछा जाएगा, बट फिर भी you never know, तो हम जैन लिटरेचर्स को एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन से जैन लिटरेचर्स होते हैं। जैन लिटरेचर्स में सबसे पहले the teachings of Tirthankars before Mahavir are known as 14 Purvas. ये 14 पूर्वास जो है ये एक इंपॉर्टेंट लिटरेचर है, जिस जिस पे मैं अंडरलाइन करूंगा या एनसर्कल करूंगा वो इंपॉर्टेंट लिटरेचर है। ये पूर्वा लिटरेचर उसको बोलते हैं। इसमें 14 लिटरेचर है जो अगेन हम याद नहीं करेंगे, जरूरत नहीं है। उसके अलावा अगम लिटरेचर्स हैं, ये अगम लिटरेचर्स, ये कितने पार्ट्स हैं इसके? बारह पार्ट्स हैं। अगेन हम उन बारह पार्ट्स को ज़रूरत नहीं है याद करने की। फोर्टीन पूर्वास, ट्वेल्व अगम एंड सिक्स छेदी सूत्र। आपको सिर्फ़ ये याद कर लो और हम आगे बढ़ेंगे, इस पे बहुत ज़्यादा वक्त नहीं देंगे। एंड वन is Kalpasutra, जिसमें कि बहुत सारी बायोग्राफीज लिखी हुई है। अभी जो लिटरेचर है, आप ये सोच रहे होंगे कि जो फोर्टीन पूर्वाज है, ट्वेल्व अगम है, सिक्स छेदी सूत्र है, या मैं कल्प सूत्र की बात कर रहा हूँ, तो ये सारे लिटरेचर्स में लिखा क्या हुआ है? तो ये जितने भी लिटरेचर्स हैं, ये सारे के सारे लिटरेचर्स जो हैं कैनोनिकल लिटरेचर्स हैं, जिसका मतलब है कि रिलीजियस आइडियोलॉजी को बताने वाले लिटरेचर्स, रिलीजियस फिलोसफीज को बताने वाले लिटरेचर्स। आप कभी कोई किताब पढ़ोगे तो उसमें आपको लिटरेचर्स दो पार्ट में डिवाइड होकर दिखाई देंगे, कैनोनिकल और नॉन कैनोनिकल। तो ये इसमें डिफरेंस ये होता है कि कैनोनिकल लिटरेचर्स वो होते हैं जो रिलीजन तक लिमिटेड होते हैं, रिलीजन की आइडियोलॉजी को बता रहे होते हैं। नॉन कैनोनिकल लिटरेचर्स ऐतिहासिक लिटरेचर्स होते हैं जो कोई कहानी बता रहे होते हैं, किसी राजा की कहानी हो सकती है या किसी और इंडिविजुअल की कहानी हो सकती है। तो canonical literatures Jain religion, non canonical literatures Jain religion के अंदर बहुत कम है। ज्यादातर जो इंपॉर्टेंट है ये कैनोनिकल लिटरेचर्स हैं जो आप एज it is याद कर लेना। स्तूप के बारे में बिल्कुल आ सकता है निखिल, और स्तूप के बारे में हम आर्किटेक्चर में पढ़ेंगे। जब हम मौर्यन पीरियड पे आएँगे और पोस्ट मौर्यन पीरियड पे आएँगे तब आर्किटेक्चर में स्तूप के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। Division in JAINISM, Jain religion के अंदर डिवीजन। देखो जैन रिलीजन के अंदर जो डिवीजन होता है, यहां पर भी एक छोटी सी स्टोरी है। अब वो स्टोरी ये है इस डिवीजन की कि मगध, ये बात है लगभग 300 इयर्स बीसी की। उस वक्त भारत में मौर्यन एम्पायर का राइज हो चुका था। ऑब्वियसली किसी भी रिलीजन में डिवीजन एकदम से नहीं हो गया कि रिलीजन बन गया और कुछ साल बाद डिवीजन हो गया, तो समय लगा। तो यहां पर भी हम 300 बीसी तक आते हैं डिवीजन के लिए। अब मगध में आता है बहुत बड़ा अकाल, बहुत बड़ा ड्रॉट फेमाइन आता है, जिसकी वजह से जैन मॉन्क्स के लिए रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्यों मुश्किल हो जाता है? क्योंकि जितने भी जैन मॉन्क्स होते थे ये कुछ भिक्षा मांगते थे, ये लोग कोई जॉब तो करते नहीं थे, इनको कोई सैलरीज तो आती नहीं थी, कोई बिजनेस तो करते नहीं थे, तो इनको भोजन करने के लिए भिक्षा मांगनी पड़ती थी। अब एक ऐसी जगह जहां पर अकाल आ चुका है, जहां पे लोगों के पास ही खाने के लिए कुछ भी नहीं है, वो वहां पे किससे जाके भिक्षा मांगे? क्योंकि लोग तो खुद ही बेचारे अकाल में परेशान हैं। इसीलिए बहुत सारे जैन मॉन्क्स भद्रबाहु नाम के जैन लीडर के साथ साउथ इंडिया चले जाते, जहां पर ड्रॉट का इफेक्ट नहीं था। कुछ मॉन्क्स वहीं रह जाते हैं जो किसी तरह से मैनेज कर पाए थे वहां पे। अब इसका नतीजा ये होता है कि 12 साल बाद वो वापस भद्रबाहु आते हैं मगध। अब भद्रबाहु ये ऑब्जर्व करते हैं कि कुछ बीसी और एसी एडी, मेरे ख्याल से बीसी और एडी आप पूछ रहे हैं, मैं बताता हूँ आपको, बीसी और एडी बता दूँगा मैं आपको। तो पहले मैं डिवीजन के बारे में बता देता हूँ। अब क्या होता है कि भद्रबाहु जब वापस आते हैं तो वो देखते हैं कि कुछ जैन मॉन्क्स हैं स्थूल भद्र नाम के जैन जैन लीडर के साथ में, जिन्होंने अपनी बॉडी के अराउंड एक सफेद रंग का कपड़ा धारण करना शुरू कर दिया है, न्यूडिटी को ऑब्जर्व करना बंद कर दिया है। तो वो ऑब्जेक्शन लेते हैं कि ये आप क्या कर रहे हो, this is not the basic principle of our religion. हमारे सारे तीर्थंकर्स सभी न्यूडिटी ऑब्जर्व करते थे, आपने अपनी बॉडी के अराउंड ये सफेद कपड़ा क्यों बांधना शुरू कर दिया, क्यों लपेटना शुरू कर दिया? स्थूलभद्र और उनके फॉलोअर्स का ये कहना था कि हमारे न्यूड रहने से कहीं ना कहीं लोगों से हम थोड़े से कट ऑफ हो जाते हैं, इससे अच्छा है कि अगर हम एक सफ़ेद वस्त्र अपने बॉडी के अराउंड धारण कर लें तो ज़्यादा लोग हमसे जुड़ पाएँगे, हमारी टीचिंग ज़्यादा दूर तक फैल पाएगी। लेकिन भद्रबाहु ने बोला नहीं, चाहे टीचिंग हमारी फैले या ना फैले, लेकिन बेसिक प्रिंसिपल से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। भाई इस बात पे ना सिर्फ मॉन्क्स डिवाइड हो गए, बल्कि जैन रिलीजन फॉलो करने वाले भी डिवाइड हो गए। और इसी के साथ में जैन रिलीजन के दो सेक्ट्स उभर कर आते हैं, दिगंबर एंड श्वेतांबर। इनको बोलते हैं इंग्लिश में व्हाइट क्लैड और इनको बोलते हैं इंग्लिश में स्काई क्लैड। स्काई क्लैड क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये लोग बोलते हैं कि चारों दिशाएँ ही हमारा अंबर है, आकाश, ये दिशाएँ, ये सब हमारा अंबर है, इसीलिए इसको स्काई क्लैड बोलते हैं। और ये सफेद कपड़ा धारण करते हैं, इसीलिए इनको व्हाइट क्लैड बोलते हैं। उस वक्त जो डिवीजन हुआ था तो जो दिगंबर सेक्ट को एम्फसाइज कर रहे थे वो थे भद्रबाहु, और जो श्वेतांबर सेक्ट को एम्फसाइज कर रहे थे वो थे स्थूल भद्र। कुछ कुछ लिटरेचर्स में इनको स्थूल बाहु भी कहा गया है। तो दोनों ही सेम ही पर्सन है, स्थूल बाहु हो, स्थूल बाहु हो या भद्रबाहु हो, सॉरी स्थूल भद्र हो या स्थूल बाहु हो। तो ये दिगंबर और श्वेतांबर में इस तरह से ये रिलीजन डिवाइड हो गया। तो सभी रिलीजन्स के साथ ऐसा हुआ जो कि डिवाइड हो गए, इस ये भी बच नहीं पाया उससे। अब हम आगे बात करते हैं जैन रिलीजन की काउंसिल्स की। देखिए जैन रिलीजन को की ज़्यादा काउंसिल्स नहीं हुई है, दो मैंने लिख दी। फर्स्ट काउंसिल जो कि पाटलिपुत्र में होती है, प्रेसाइडेड बाय स्थूल बाहु, और सेकंड काउंसिल जो बहुत बाद में होती है, 512 ईयर्स एडी में होती है। अब आप ये देखो थर्ड सेंचुरी बीसी के बाद अगली काउंसिल इनकी 512 एडी में हो रही है, वो भी कहाँ हो रही है? वल्लभी। वल्लभी कहाँ है? प्रेजेंट डे गुजरात। गुजरात में भावनगर नाम की जगह है, उसी के नज़दीक हुआ करती थी ये जगह।
तो ये दो काउंसिल्स इनकी होती है, लेकिन वो तो आप याद कर लोगे। लेकिन मेरा एक सवाल है आपसे, आप ये बात बताइए मुझे कि जैन रिलीजन इतना कम क्यों फॉलो होता है? जैन रिलीजन इतनी पुरानी आइडियोलॉजी है, लेकिन जैन रिलीजन के फॉलोअर्स का नंबर इतना कम क्यों है? श्रवण बेल गोला क्या है? देखो, श्रवण बेलगोला जैनों का एक तीर्थ है साउथ इंडिया के अंदर, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट तीर्थ है साउथ इंडिया में, जहाँ पे उनकी एक तीर्थांकर बाहुबली, भगवान बाहुबली की एक बहुत बड़ी मूर्ति है, जो फ़ेमस है उसके महामस्तक अभिषेक के लिए। तो ये श्रवण बेलगोला की बातें, फिर मैंने एक क्वेश्चन कहा आपसे, पूछा कि क्यों, वाई जैन रिलीजन के फॉलोअर्स का नंबर इतना कम है? नहीं, न्यूडिटी इसकी वजह नहीं, न्यूडिटी तो सिर्फ़ उनके मॉन्क्स फॉलो करते थे, किसी के ऊपर इम्पोज्ड थोड़ी थी। वेरी गुड, हिमांशु ने कहा it is very hard to follow. Jain पुराने जमाने में क्या होता था, आप आज आप जो भी रिलीजन फॉलो कर रहे हो, जो भी आपका रिलीजन है, वो आपका रिलीजन इसलिए क्योंकि आपके मम्मी पापा का रिलीजन वो था, उनके मम्मी पापा का वो रिलीजन था, तो आप उस रिलीजन को फॉलो कर रहे हो, उसी को अच्छा मानते हो। लेकिन पुराने वक्त में लोग अपने रिलीजन को चुनते थे। लोग रिलीजन को सिर्फ़ इसलिए नहीं हो, किसी रिलीजन से इसलिए जुड़े नहीं होते थे क्योंकि उनका उस परिवार में जन्म हुआ है, वो सही में उस रिलीजन को फॉलो करते थे। तो Jain religion was very difficult to follow, बहुत सारी इसके अंदर प्रोहिबिशंस होती थी फ़ूड को लेके, वे ऑफ़ लाइफ को लेके, और इसीलिए कभी भी बहुत ज़्यादा नंबर्स में लोगों ने इसको फॉलो नहीं किया, जबकि आसान वे ऑफ़ लाइफ उनके पास में अवेलेबल थी बुद्धिज़्म के रूप में या वैदिक रिलीजन के रूप में। ये रिलेटिवली आसान वे ऑफ़ लाइफ वाले रिलीजन थे। JAINISM वाज वेरी टफ, और पुराने ज़माने में लोग अपने रिलीजन को पूरा फॉलो करते थे, तो और इसीलिए उसके फॉलोअर्स का नंबर हमेशा बहुत कम होता है। ये दो काउंसिल्स, फ़र्स्ट और एक और थर्ड, एक बीच में ये इसको थर्ड, कई हिस्टोरियंस इसको थर्ड मानते हैं। वो बोलते हैं कि एक और काउंसिल हुई थी बीच में जो कि पैरेलली हुई थी, एक मथुरा में हुई थी और एक वल्लभी में हुई थी, लेकिन अगेन उसकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती। तो कुछ कुछ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कुछ किताब में आपको मिल सकता है कि यार तीन काउंसिल हुई थी, तो एक काउंसिल सेकंड काउंसिलिंग मथुरा और वल्लभी में हुई थी, बट अगेन आपको उसको इग्नोर करना है क्योंकि लार्जली ये दो काउंसिल्स ही मानी जाती है। <clears throat> ठीक है, तो ये हो गया जैनिज्म की काउंसिल्स। अब जैनिज्म के अलावा, बुद्धिज्म के अलावा कुछ दूसरे सेक्ट्स भी थे जो कि इस दौर में राइज हुए थे। उन्हीं में से एक सेक्ट था Ajivaka sect, propagated by Makkhali Gosala. Makkhali Gosala. और इसका बेसिक प्रिंसिपल सिर्फ याद रखना आपको, और कुछ भी याद नहीं रखना। इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या था? इसका बेसिक प्रिंसिपल था डेस्टिनी।
मक्खली गौशाल एक स्लेव थे। मक्खली गौशाल एक गुलाम थे, एक दास थे। इनके मास्टर इनको बहुत मारते थे। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने तय किया कि ये भाग जाएँगे। तो एक बार ये भाग गए तो इनके मास्टर ने इनको पकड़ लिया, पकड़े गए ये, दोबारा लेके आए और ज़्यादा मारा इनको। और ज़्यादा मारने के बाद इनके कपड़े उतार लिए सारे और इनसे कहा कि अब कहाँ भागोगे? तो भी ये इतने परेशान हो गए थे, इन्होंने बोला कपड़े हो या ना हो मैं तो भागूँगा। पिछली बार शहर की तरफ भागे थे तो लोगों ने पकड़ लिया था और वापस भेज दिया था। इस बार जंगल की तरफ भाग गए मक्खली गौशाल। स्लेव थे, गौशाला में जन्म हुआ था इसलिए मक्खली गौशाल इनको कहते थे। जंगल में भाग गए, अब पता नहीं कुछ, चाहे जो भी हो, लेकिन उस मास्टर के यहाँ, उस सेठ के यहाँ नहीं रहना था इनको। जब ये भाग जाते हैं जंगल में तो जंगल में इनको एक पर्सन मिलता है जो पूरी तरह न्यूड था। इन्हें लगता है कि यार ये भी कोई स्लेव होगा, ये भी कहीं से भाग के आया। तो एक से भले दो, ये बोलते कि आप मुझे अपने साथ रख लो, मुझे बहुत डर लग रहा है जंगल में। तो ये उस व्यक्ति के साथ रहने लगते। ये व्यक्ति और कोई नहीं था, ये महावीर स्वामी थे। महावीर स्वामी के साथ रहते रहते इनको, मक्खली गौशाल को भी नॉलेज होने लगता है, इनको भी ज्ञान प्राप्त होने लगता है, ये भी मेडिटेशन करने लगते हैं, है ना। चंदन के वृक्ष पे लपटे हुए सांप में से भी खुशबू आने लगती है, तो ये तो सांप भी नहीं थे, ये तो इंसान ही थे। तो एक इंसान, एक अच्छे इंसान की संगति में इनको भी बहुत सारी लर्निंग्स हो जाती है फिलोसॉफी के बारे में, मेडिटेशन के बारे में। तो जब इनको बहुत सारी लर्निंग हो जाती है तो ये बोलते हैं, ये कहते हैं महावीर स्वामी को कि आप न्यूड क्यों रहते हो? मेरी तो मजबूरी थी, मेरे सेठ ने मेरे कपड़े निकाल लिए थे तो मुझे रहना पड़ता था न्यूड, लेकिन आप न्यूड क्यों रहते हो? तो महावीर स्वामी ने बोला कि you know it's my philosophy, ये मेरी फिलोसॉफी, इसलिए मैं न्यूड रहता हूँ। उन्होंने बोला नहीं, मुझे सही नहीं लगता न्यूड रहना। महावीर स्वामी ने बोला it's okay, अगर आपको सही नहीं लगता, I am not forcing you, insisting you, आप कर सकते हो, you can have your own path. तो ये महावीर स्वामी से सेपरेट हो गए, इनको ज्ञान भी महावीर स्वामी से ही मिला, और जब ज्ञान मिला तो इन्होंने दिया भी महावीर स्वामी को ज्ञान, और अलग हो गए महावीर स्वामी से। महावीर स्वामी से अलग होने के बाद इन्होंने अपना खुद का सेक्ट शुरू किया, इनके भी थोड़े बहुत फॉलोअर्स बन गए, और इनके फॉलोअर्स जब बन गए तो इन्होंने उन फॉलोअर्स को कहा कि बिलीव इन डेस्टिनी, तुम्हारे किस्मत में होगा तो तुमको मिल जाएगा, डोंट ट्राई टू हार्ड. लेकिन वो किसकी बात कर रहे थे? वो बात कर रहे थे सुप्रीम नॉलेज की। दरअसल बुद्ध और महावीर ने उस वक्त भारत के अंदर एक ऐसा ट्रेडिशन शुरू कर दिया था कि हर नौजवान सुप्रीम नॉलेज हासिल करना चाहता था। हर नौजवान जो 28-30 साल का हो जाता था, उसे लगता था कि वो सब कुछ छोड़ दे और जंगलों में निकल जाए और सुप्रीम नॉलेज हासिल कर ले, निर्वाण हासिल कर ले, कैवल्य हासिल कर ले। लेकिन ऐसा होने वाला थोड़ी था, पर इसके कारण सोसाइटी में बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा था। बहुत सारे लोग अपनी फैमिलीज को छोड़ छोड़ के इरिस्पॉन्सिबली जाने लग गए थे। तो इन्होंने ऐसे लोगों को रोकने के लिए कहा कि बिलीव इन डेस्टिनी, Don't try too hard. अगर तुम्हें मिलना होगा ना तो मिल ही जाएगा, तुमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी कहीं भागने की। बुद्ध के फादर ने तो उसको कितना पकड़ के रखा, लेकिन उसको मिलना था ना, तो चार दृश्य बाकी लाइफ के ऊपर भारी पड़ गए। लॉर्ड महावीर भी एक राजकुमार थे, लेकिन उनको मिलना था तो राजप्रसादों से बाहर निकले और हासिल किया। इसलिए ये कहते थे लोगों को कि मिलना होगा तो तुम तक आ जाएगा, तुम अपने घरों को छोड़ के मत जाओ। तो ये he said that believe in destiny. Ajivaka sect का यही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है, है ना। बाकी इनकी टीचिंग्स ऐसी थी, थोड़ी सी बुद्धिज्म से ले ली, थोड़ी सी जैनिज्म से ले ली। बुद्धिज्म से इन्होंने ले लिया मिडिल पाथ, मिडिल पाथ ये कहां से ले लिया? फ्रॉम बुद्धिज्म। और जैनिज्म से लिया इन्होंने, <clears throat> जैनिज्म से मैं लिख के ऐसे ही बता देता हूं आपको। जैन मॉन्क्स जो होते थे ना, जैन मॉन्क्स अपने हाथ में भिक्षा लेते थे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जैन मॉन्क्स को ये था कि इतनी सी भी प्रॉपर्टी उनको ओन नहीं करनी है, तो एक भिक्षा का कटोरा भी वो नहीं रख सकते थे, इसीलिए भिक्षा ग्रहण करते थे वो अपने दो हाथों में, है ना। तो ये भी जैन रिलीजन से इंस्पायर होके कहते हैं कि भाई आपको जब भी भूख लगे तो आप उतना भोजन करो जितना कि आपके दो हथेलियों में आ जाए। ये दो हथेलियों में जितना फूड आ जाएगा आपका, आप उतना ही खाओ। तो ये जो थोड़ा सा पीनेंस था इनका खाने के मामले में, ये जैनिज्म से इन्होंने लिया, लेकिन अदरवाइज मिडिल पाथ इन्होंने बुद्धिज्म से लिया था। बाकी इनका खुद का जो दिया हुआ पॉइंट था वो डेस्टिनी का पॉइंट था कि एवरीथिंग is destiny, अगर हो, होना होगा तो हो जाएगा। आप किसी चीज़ की तरफ एक कदम आगे बढ़ाओगे तो वो भी आपकी तरफ एक दो कदम आगे बढ़ाएगी। अगर आप एक कदम किसी की तरफ आगे बढ़ा रहे हो, किसी गोल की तरफ आगे बढ़ा रहे हो और वो गोल चार कदम पीछे जा रहा है, तो ये कहते थे कि फिर छोड़ दो, ट्राई समथिंग एल्स। बट अगर तुम कुछ कर रहे हो, तुमको रिजल्ट्स मिल रहे हैं, then go ahead. ये इनका कहना था कि डोंट, ऐसा नहीं कह रहे थे कि don't try, ये कह रहे थे don't try too hard, बहुत ज़्यादा हार्ड ट्राई मत करो, बिलीव इन डेस्टिनी। तो ये मक्खली गौशाल का शुरू किया हुआ एक सेक्ट था। अब ये सेक्ट भारत में ना कभी सरवाइव नहीं कर पाया बहुत लंबे समय तक। जैन और बुद्धिस्ट लिटरेचर से ही हमको इनकी इंफॉर्मेशन मिलती, इनके न कोई फॉलोअर्स बचे न इनके कोई लिटरेचर्स हैं। अब एक और सेक्ट ऐसा ही आया था जिसको चारवाक सेक्ट कहते थे। Charvaka sect by Ajit Kesh Kambalin. Ajit Kesh Kambalin ने चारवाक सेक्ट की शुरुआत। अभी चारवाक सेक्ट जो था ना, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सेक्ट था। चारवाक सेक्ट ये कहता था मटीरियलिज्म, भौतिकतावाद। तो इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो है बिलीव इन मटेरियलिज्म। ये बहुत इंटरेस्टिंग सेक्ट था। अजीत केशकंबली ने एक बात बोलते थे, वो ये कहते थे कि बुद्ध बुद्ध कहते हैं कि लाइफ के बाद ऐसा होगा, महावीर कहते हैं लाइफ के बाद ऐसा होगा, यानी कि डेथ के बाद, सॉरी डेथ के बाद ऐसा होगा वैसा होगा, महावीर भी ऐसा ही कहते हैं, वैदिक लिटरेचर्स भी कुछ ऐसी ही बात करते हैं कि भाई डेथ के बाद ऐसा होगा। अजीत केशकंबली ने एक बात बोलते थे कि अरे इनमें से कौन ऐसा था जो मर के वापस आया और बता रहा है हमको, वो भी जिंदा है, तुम भी जिंदा हो, उसने तुमको जिंदा रहते हुए ये बता दिया कि मरने के बाद क्या होगा और आपने मान भी लिया, कैसे मान सकते? जिस इंसान ने मृत्यु को प्राप्त नहीं किया वो कैसे जान सकता है कि मृत्यु के बाद क्या होता है? और अगर कोई जीवित अवस्था में इंसान आपको ये बता रहा है कि डेथ के बाद क्या होगा तो आप बेवकूफ हो जो उसकी बात मान रहे हो, ऐसा ये कहते थे अजीत केशकंबलिन। तो फिर लोग इनसे बोलते थे कि महाराज तो क्या करें फिर? तो ये कहते थे कि सिर्फ एक ही ट्रूथ लाइफ में, और वो एक ट्रूथ है आपकी life. You are born and you die, इसके बीच जो है वही सत्य है। और ये कहते थे कि अपनी लाइफ खुल के जियो, आपको जो भी इच्छा होती है वो इच्छा आपको मदर नेचर ने दी है, वो इच्छा आपको उसने इसलिए दी क्योंकि वो आपसे कुछ करवाना चाहती। आप कुछ करोगे, एक एक्शन करोगे, उससे दूसरा एक्शन ट्रिगर होगा, तीसरा एक्शन, उससे तीसरा एक्शन ट्रिगर होगा, ऐसी ही चलती ना दुनिया। आप कुछ करते हो उससे कोई एक्शन ट्रिगर होता है, उससे तीसरा चौथा एक्शन। तो वो बोलते हैं कि आपको जो इच्छा हो रही है ना वो करो, क्योंकि एक ही सच्चाई है और वो है ये लाइफ, और इस लाइफ में हमको अपनी सारी इच्छाएँ पूरी करनी चाहिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि Charvaka sect materialistic sect, materialism को ये प्रोपोगेट करता था। ये कहते थे कि अपनी इच्छा पूरी करने के लिए अगर उधार भी लेना पड़े तो लो, लेकिन अपनी इच्छा पूरी करो। वो कहते थे यदेन जीवेन सुखेन जीवेन ऋण कृत्वा घृत पीवेन, यानी कि जब तक जियो सुख से जियो, कर्ज लो और घी पियो। ये कहते थे कि सपोज मैं एक एग्जाम्पल देता हूं इनकी आइडियोलॉजी को आपको समझाने के लिए। कहते थे कि सपोज आपको कोई कार पसंद आई, आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं है कि आप उसको ले सको, पर आपने थोड़ा बहुत डाउन पेमेंट कर दिया और डाउन पेमेंट करने के बाद में आपने उस कार, कार को या बाइक को या जो भी चीज़ है उसको घर ले आए। कुछ दिन आपने उसको यूज़ किया, कुछ महीने आपने उसको यूज़ किया, फिर एक पॉइंट आया जब आप उसकी इंस्टॉलमेंट नहीं भर पाए, तो क्या होगा, कंपनी वाले, फाइनेंस कंपनी वाले कार को या आपका जो भी वो चीज़ है उसको वापस ले जाएंगे। अजीत केशकंबलिन का इस पॉइंट पे ये कहना है कि कोई बात नहीं, दो चार महीने ही सही, तुमने तुम्हारी इच्छा तो पूरी करी कम से कम। तो कभी जिंदगी में वो कार चलाते ही नहीं, उससे अच्छा कि चार महीने तो चलाई तुमने कार, ले गए तो ले गए, कोई बात नहीं। तो इस तरह की आइडियोलॉजी इनकी थी, ये मटीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी थी अजीत केशकंबलिन की। देखिए, भारत जहां पे नॉन वायलेंस की आइडियोलॉजी दे रहा था, कर्म की आइडियोलॉजी दे रहा था, वही भारत दुनिया का एक ऐसा देश है जिसने पहली बार मटीरियलिज्म की आइडियोलॉजी भी दी थी।
आज वेस्टर्न वर्ल्ड मटीरियलिज्म को फॉलो करता है। हम देखते जब मटीरियलिज्म की बात होती तो वेस्टर्न वर्ल्ड का नाम, ये वेस्टर्न वर्ल्ड तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद मटीरियलिस्टिक हुआ। इंडस्ट्रियलाइजेशन के पहले इन लोगों के पास पैसा नहीं था कि ये मटीरियलिस्टिक हो सकते। ये लोग तो 16 17 सेंचुरी के बाद इनके पास पैसा आने लग गया, तब ये लोग मटीरियलिज्म की तरफ गए। लेकिन इंडिया में जीसस क्राइस्ट के जन्म के 500 साल पहले भी मटीरियलिज्म की आइडियोलॉजी थी, जो ये कह रही थी कि जब तक जियो सुख से जियो, कर्ज लो और घी पियो। इसको हम बोलते हैं हायर परचेज सिस्टम, यानी कि आप किश्तों में गाड़ी खरीदो लेकिन अपनी इच्छा को पूरी करो। छह लाख की गाड़ी दस लाख में, नौ लाख में खरीदो, ज्यादा किश्तें दे दे के, पर उसको खरीदो, अपनी इच्छा को पूरी करो, अपनी कोई इच्छा को जाया मत जाने दो। अगर नहीं हो रही पूरी तो किसी से उधार ले लो। अजीत केश कंपलिन बोलते थे कि किसी से उधार ले लो, अगर तुमको पैसे नहीं ना तुम्हारे पास तो बोरो कर लो किसी से, उसको पैसे देने के लिए किसी और से बोरो कर लो, उसको पैसे देने के लिए किसी तीसरे से बोरो कर लो। ऐसे कहते थे वो कि इस तरह से अपना काम निकालो, एक दिन तुम्हारी डेथ हो जाएगी, उसके बाद तुमसे उधार मांगने कोई नहीं आ पाएगा। तो ये आइडियोलॉजी बड़ी भयंकर आइडियोलॉजी थी, चार्वाक आइडियोलॉजी एंशिएंट इंडिया की मटीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी, दुनिया की पहली मटीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी। तो ये रही बात हमारे इस आइडियोलॉजी की। अब आज की चैप्टर का हमारा समापन भी हो गया है, टाइम भी हो चुका है। कल हम पॉलिटिकल हिस्ट्री से आगे बढ़ेंगे एंशिएंट टाइम्स की। तब तक के लिए जय हिंद।